यह से नुजी नज़र डाले अगर गौर कॉंप्लेक्स की योड तो देख रहे हैं कि गौर गम और गौसीड आज हफ़ते के पहले कारवार दिन शाम के कारवाई सत्में काफी शांदार तेजी के साथ कारवाई करते हैं नज़र आ रहे हैं गौर गम में देख रहे हैं 6% का उपरी सरकिट लग चुका है और गौसीड में 4% का आपके जो टागेट्स थे वो भी अचीवी हो चुके हैं आपको आगे क्या लगता है यहां से अब एक प्रॉफिट बुकिंग बन सकती है या फिर यहां से भी अभी और तेजी आगे जाए कि अधिए गौर फीट गौर गम में जो ट्रेंड था वो पॉजिटीव ही था अलगी यहां पर अमने दिवाली के बाद थोड़ा सा एक अपसाइड मोमेंटा मागेन आके वे देखा है दिवाली के कुस दिन पहले एक-दो दिन पहले हमने आपे कुछ पॉफिट बुकिंग जो ट्रेंड है इसका पॉजिटीव ही है जो कि continue होते वो दिखा है तो गौर गम में जो ट्रेंड पहले था वो अगरेन दिखा ही दिया और हम आप साथ मों देखेंगे एक पुना हम गौर फीट में साथ हैं और गौर गम में करीबन तेरा यार दोसो तेरा यार तीजो तक क लेवल देख सकते हैं तो गौर कि गौर गम का ट्रेंड पॉजिटीव ही है यहाँ पर हमारी रिकमेंडेशन भाय की ही रही ही जी ये से नुझी कुछ खबरे भी निकल के सामने आई है क्रूड को लेकर हम देखते हैं कि जब भी क्रूड की कीमते बढ़ती है तो उसका कही कही रिफलेक्शन गौर की प्राइसिस पर भी पड़ता है तो अब सुनने में आया है कि अगर मार्किट में ज़्यादा डिमांड आती है तो ओपेक प्लस आउटपुट बढ़ा सकता है हाला कि अभी 4 नुबर को जो बैठा कुई थी उसमें यही डिसिजिजन लिया गया थ लेकि अभी जो पहले को प्लान था उसी पर ही स्टिक करेंगे वो लोग लेकिन अब उपेक बढ़ा सकता है अपना आउटपुट महां के आउल मिनिस्टर का एक बयान आया है ऐसे में आपको क्या लगता है अगर आउल का आउटपुट बढ़ता है तो उसका रिफलेक्शन क्या गवार के प्राइसस पर पढ़ सकता है अगर करूर का डेफिनिटली एक पॉजिटिव प्रेंड रहेगा और क्रूर की वज़े से जो प्रेंड पकड़ा है वो हमें लगता है कि आगे भी कंटीनू रहेगा क्योंकि इस तरीके से हमने गवार के अंदर अच्छिगा से देखी है हमें छान कैंथा ने आगि करूर के रिकरूर रही है उसका अफर भी रहेगा तो डेफिनिटली क्रूर की ज्यादा भाव होने की वज़े से कही ना कही जो इंपक्ट है वो पॉजिटिव की तरफ भी आता हूँ दिख रहा है हमें लगता है कि गवार्चिट गवार्गम में जो ट्रेंड है वो आपको पॉजिटिव दिखाई देगा कि टूड के भाव उपर आएंगे तब को अग झाल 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 झाल